हे गाइस हेलो एवरीवन कैसे हैं आप लोग? आई होप सो कि सब बहुत मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक चीज़ सिखाती हूँ। आई होप सो कि आपको बहुत फ़ायदा होगा। आपको पता है कि आपके सिस्टम में कौन कौन से फोल्डर्स एंड लोकेशंस जो बाय डिफ़ॉल्ट हैं, जो माइक्रोसॉफ्ट विंडो जब इंस्टॉल हुई उसके साथ साथ उसके मतलब उसके फीचर्स के साथ साथ आपके पूरे जो सिस्टम है उसमें क्या क्या लोकेशंस मौजूद हैं कौन कौन सी चीज़ें हैं, जैसे डेस्कटॉप, डाउनलोड, डॉक्यूमेंट्स, पिक्चर वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें हैं, कितने ड्राइव्स हैं। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं है तो मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ बहुत अच्छी। आपको क्या करना है, सिस्टम को ऑन कीजिए। ये सब तो मैं बताती ही बता ही चुकी हूँ, अभी तो आज की बात नहीं है कि ऑन कैसे करना है। और लैपटॉप हो या डेस्कटॉप, वहाँ पे आपको विंडो आर प्रेस करना है। विंडो आर प्रेस करके वहाँ पे लिखना है डॉट और फिर एंटर, डॉट एंटर करेंगे तो जैसे ही आप डॉट एंटर करेंगे आपके पूरे सिस्टम्स की जो लोकेशन है वो आपके आ, सामने डिस्प्ले हो जाएँगी। आपको क्या करना है, कंट्रोल ए से सिलेक्ट कर लो, कंट्रोल सी से कॉपी कर लो, फिर एम एस वर्ड में पेस्ट कर लो, तो आपके लिए वो रीडेबल हो जाएगा टेक्स्ट। अगर आपको कुछ समझना आ रहा हो, रीडेबल हो जाएगा। कौन कौन से फोल्डर्स, लोकेशंस कंप्यूटर में मौजूद हैं, ये सब का सब आपको पता चल जाएगा। उसके बाद जब आप पढ़ लो सारी चीज़ें, क्या क्या है, डाउनलोड है, डॉक्यूमेंट्स है, डेस्कटॉप है, कितने ड्राइव्स हैं, डेस्कटॉप के कितने लेवल है, और जब आपका ये सब हो जाए, आप पढ़ लो, तो इसको सेव मत करिएगा क्योंकि ये तो आप कभी भी निकाल सकते हैं। इसको जब ऑल्ट एफ फोर करेंगे वहाँ पे तो पूरे पूछेगा कि do you want to save, तो आप डोंट सेव कर दीजिएगा या नो कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या होगा, आप अपने सिस्टम को एक्सेस कर सकते हैं, जो लोकेशन चाहें उस लोकेशन में जाके, लेकिन इसके लिए पता होना ज़रूरी है कि आपके सिस्टम में है क्या क्या, ठीक है। तो समझ में आया होगा आपको, रन डायलॉग डॉट एंटर, वैसे ही सारा चीज़ें डिस्प्ले हो जाएंगी। अगर आप रीडेबल में आपको मतलब आपके लिए रीडेबल नहीं है टेक्स्ट, आपको दिक्कत हो रही है कुछ समझने में, तो वहाँ से कंट्रोल ए करके सिलेक्ट ऑल मारिए, कॉपी कीजिए कंट्रोल सी से, कंट्रोल we से ला के पेस्ट कर दें आप किसमें, वर्ड डॉक्यूमेंट में। वर्ड डॉक्यूमेंट आपको ऑलरेडी कहा, कैसे आपको पता ही है, मैंने बता ही दिया है विंडो की, ये विंडो और ये कोई फाइल क्रिएट कर रखी है डेस्कटॉप या कहीं पे, तो वर्ड डॉक्यूमेंट में जाके पेस्ट कर दीजिए कंट्रोल we से। फिर आपका जब ये सारी चीज़ें हो जाएं तो ऑल्ट एफ फोर मार के आप, मेरी सलाह ये है, इसको डोंट सेव कर दीजिए। उम्मीद हो आपको मेरी सलाह से और मेरी दी गई जानकारी से बहुत फ़ायदा होगा। कल मैं किसी और न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ आपको कोई ट्यूटोरियल सेंड करूंगी, और बहुत सारे ट्यूटोरियल्स जो मैं भेजती हूँ आप ज़रूर इंजॉय करते होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। तो enough for today, thanks for listening.